हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my YouTube channel Sangam Pandey. Hope you all are doing well. So friend, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ लेकर आई हूँ Sarswati Pooja Mackup लुक। जी हाँ, दो तीन दिन में आने वाली है और ये प्यारा सा सिंपल सा मेकअप है गाइस। इस मेकअप के लिए मैंने कैसे क्रिएट करी है आगे इस वीडियो में दिखाऊंगी और प्लीज़ मेरे वीडियो को लास्ट तक के देखिएगा। बहुत ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है गाइज। और मैंने इस तरीके का इयरिंग डाली है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगा मुझे। सो फ्रेंड, सबसे पहले मैं अपने स्किन को क्लिनजिंग मिल्क, मिल्क से साफ़ करूंगी, जो कि क्लिनजिंग मिल्क हमारा है आयूर का। काफ़ी ओल्ड वाला प्रोडक्ट है गाइज, बाकी लेकिन बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेड वाला प्रोडक्ट है ये, इसलिए मैं अभी आजकल ये यूज़ कर रही हूँ एज ए क्लिनजिंग मिल्क के तौर पे। सो, देख सकते हैं हमारा यहाँ पे फेस बहुत ही ज़्यादा शाइनी शाइनी सा लगा, तो सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ उसके बाद फेस सीरम, जो कि रोज़ हिप सीरम है गाइज। मैं इसका रिव्यू अपने चैनल पे ऑलरेडी दे चुकी हूँ। काफ़ी अच्छा सीरम है, खास करके विंटर के लिए। एक बहुत देर तक ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज बना के रखता है। Then guys मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सनस्क्रीन, जो कि थोड़ी सी आ, गर्मी टाइप के आ गया है गाइज, तो अभी से ही मैं अपने स्किन पे थोड़ा सा ख्याल रख के यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सनस्क्रीन, जो कि लैक्मे का है। ये इसका S P F thirty four है गाइज, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। डीप अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं, बट अभी इतना ज़्यादा गर्मी नहीं है। सो देख सकते हैं यहाँ पे मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ। एन वाई का प्राइमर है गाइज, काफ़ी अच्छा वाला ये प्राइमर मुझे लगा। और प्राइमर से आपके जितने भी पोर्स हैं वो मिनिमाइज होते हैं और आपका जो फाउंडेशन का कवरेज काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड फाउंडेशन के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे नाइन टू फाइव का फाउंडेशन, और इसे टैप टैप करके अपने फेस पे कर लगा ली हूँ। और मैं अपने फिंगर, फिंगर टिप के ही हेल्प से अच्छे तरीके से फेस में लगाऊंगी, क्योंकि दिन का मेकअप है गाइस, ज़्यादा फाउंडेशन नहीं यूज़ करना है, मुझे थोड़ा सा ही करना है। तो मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ नहीं करी हूँ। और देख सकते हैं अच्छे से हमारे फेस पे लग गया है। Then इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ कलर बार का कॉम्पैक्ट है, जिससे कि थोड़ा सा हमारा मेकअप है वो थोड़ा सा ग्लोई सा दिखे और थोड़ा सा रूखा रूखा सूखा सूखा सा दिखे। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ गाइज मिस क्लैरी का आईब्रो पेंसिल है। और मैं सबसे पहले आज थोड़ा सा अपने आईब्रो पेंसिल को इस तरीके से आईब्रो को फील कर ले रही हूँ आईब्रो पेंसिल के हेल्प से। Then उसके बाद मैं कोशिश करूँगी गाइज कि जो ब्रश जो होते हैं मेकअप ब्रश छोटा वाला, उससे मैं अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी ताकि हमारा अच्छे तरीके से मिल जाए। सो ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था गाइज, देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे और बहुत ही बढ़िया से ब्लेंड हो गया। ऐसा लगा लग रहा था कि एकदम से बिल्कुल परफेक्ट लगा है मेरा। Then काजल के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ इलेटिन का काजल है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ब्लैक बोल्ड है गाइज।
Then यहाँ पे ब्लश के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एडीएस का ब्लश है ये, पिंक कलर का, बिल्कुल मेरे साड़ी से मैच कर रहा था तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। सॉरी ब्लश ही मैं थोड़ा सा आई शेडो के लिए मैं ये ब्लश ही यूज़ करी हूँ, सॉरी। तो मैं ये ब्लश और आई शेडो मैं दोनों एक ही किट से कर रही हूँ आज के मेकअप में। तो सबसे पहले मैंने ये आई शेडो के लिए यूज़ करी हूँ पिंक कलर का, जो कि एडीएस का है, मैं ऑलरेडी बता दे रही हूँ। एंड इसके बाद थोड़ा सा गाइस मैं ये जब मेरा पिंक जब कंप्लीट हो जाएगा then इसको थोड़ा सा आई हाईलाइट करने के लिए मैं स्विच ब्यूटी का हाईलाइटर यूज़ करी हूँ अपने आईलिड पे, ताकि जो हमारा थोड़ा सा हल्का हो जाए और हमारा थोड़ा सा ग्लो ला दे, लाइट साइन सा ला दे हमारे आईज के लुक में। सो देख सकते हैं इस तरीके से हमारा लग चुका है और काफ़ी अच्छा और सिंपल सा मेकअप लग रहा है गाइस, और काफ़ी सटल सा लग रहा है। दिन के मेकअप है, ज़्यादा कोई हाँ, ऐसा नहीं कि पूरा एकदम से अजीब टाइप के नहीं, बहुत ही प्यारा वाला लुक दे रहा है। और आईलाइनर के मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का आईलाइनर है गाइस। मैं जल्दी ही एन वाई के प्राइमर लेना है मुझे, मैं लूँगी तो उसको भी ट्राई करके देखूँगी, क्योंकि एन वाई का प्राइमर बहुत सारे लोग का, यूट्यूबर का मैं देखी हूँ कि उसका अच्छा सा अच्छा सा रिव्यू देते हैं, तो मैं भी एक बार ट्राई करूँगी एन वाई का आईलाइनर। तो फिलहाल मैं मैं ये लगा ले रही हूँ। नेक्स्ट टाइम जब भी मैं एन वाई का आईलाइनर लूँगी तो आपको ज़रूर रिव्यू बताऊँगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा लग चुका है। Then यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का मस्कारा, और मस्कारा थोड़ा सा मैं गाइस थोड़ा टाइम लगाती हूँ ताकि हमारा अच्छे तरीके से ओरिजिनल वाला लुक दे। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमारा लग गया है। एंड एडीएस का मैं यूज़ कर रही हूँ लिपस्टिक, जो कि बिल्कुल लाइक रानी पिंक कलर का है, बिल्कुल मेरे साड़ी से मैच कर रहा है आज का लिपस्टिक भी मेरा। तो यहाँ पे हमारा मेकअप है वो इस तरीके से हो लग गया है। एंड यहाँ पे मैं एडीएस का ब्लश यूज़ कर ले रही हूँ जो मैंने आई शेडो के लिए यूज़ करी थी, और थोड़ा सा अच्छे तरीके से मैं मिला ले रही हूँ, ब्लेंड कर ले रही हूँ गाइस, ताकि जो हमारा है ऑड इवन सा, मतलब थोड़ी सी स्किन मेरा सारे प्रॉपर दिखें, स्किन टोन अलग अलग ना लगे। Then मैं यहाँ पे प्यारा और ब्यूटीफुल सा मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ इयरिंग, जो कि इयरिंग अफोर्डेबल का है गाइस, इंस्टाग्राम स्टोर का है ये। सो, देख सकते हैं यहाँ पे हमारा मेकअप है वो ऑलरेडी डन हो चुका है। एंड इयरिंग मैं दोनों अपने इयरिंग में आ, कान में डाल ले रही हूँ और यहाँ पे हमारा है वो लुक कंप्लीट हो गया गाइस। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।